नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बुलेटिन में। रुक करेंगे तमाम खबरों की तरफ। छत्तीसगढ़ में नगरीय निकाय चुनाव के लिए उम्मीदवारों की घोषणा जारी है और बीजेपी ने बुधवार आधी रात के बाद भिलाई नगर निगम के लिए सत्तावन उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है और सत्तर सीटें वालों भिलाई नगर निगम के शेष तेरह वार्डों में नाम तय करने के लिए संभागीय चयन समिति गुरुवार को भी मंथन करेगी और नगरीय निकाय चुनाव की अधिसूचना 27 नवंबर से जारी है और नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाने के बाद प्रदेश के दोनों प्रमुख राजनीतिक दलों ने प्रत्याशियों पर मंथन शुरू किया है और बीजेपी ने नगर निगमों के लिए संभाग स्तर पर नगर पालिका और नगर पंचायत चुनाव के लिए जिला स्तर पर चयन समिति बनाई है और स्थानीय नेताओं को ही उसमें शामिल भी किया गया। और बीजेपी की संभागीय चुनाव समिति पिछले तीन दिनों से विभिन्न नामों पर मंथन कर रही और भिलाई नगर निगम के लिए मंगलवार को भी आधी रात के बाद बैठक चलती रही और बुधवार को भी आधी रात तक चर्चा के बाद केवल सत्तावन नामों पर सहमति बन पाई और शेष तेरह वार्डों में प्रत्याशियों के चयन के लिए गुरुवार को फिर बैठक होगी और उसके बाद नामों की दूसरी सूची जारी हो जाएगी। और वहीं बीजेपी के बाद कांग्रेस ने भी बुधवार आधी रात को भिलाई नगर निगम चुनाव के उम्मीदवारों के नाम घोषित कर दिए और इससे पहले कांग्रेस पार्टी बिरगांव और रिसाली नगर निगमों के उम्मीदवारों की सूची जारी कर चुकी है और अब नगर निगमों में केवल भिलाई चरोदा की सूची ही बाकी रह गई है और प्रत्याशियों के नाम तय करने के लिए कांग्रेस चुनाव समिति की तीन बैठकें हो चुकी है और रविवार को हुई पहली बैठक में पार्टी के आंतरिक सर्वे के नतीजों पर शुरुआती चर्चा हुई थी और मंगलवार दोपहर बाद से रात तक चली बैठक में अधिकतर वार्डों में प्रत्याशियों के नाम तय कर लिए गए, लेकिन बिरगांव, रिसाली, भिलाई और भिलाई चरोदा नगर निगमों के कुछ वार्डों में विवाद की स्थिति बन रही थी और कांग्रेस ने मंगलवार रात केवल दो नगर पालिकाओं और पांच नगर पंचायतों के नाम प्रत्याशी घोषित किए और बुधवार शाम को चुनाव समिति की तीसरी बैठक हुई और इसमें विवाद वाले वार्डों में हुए दोबारा सर्वे के नतीजों पर चर्चा हुई और देर रात बिरगांव और रिसाली नगर निगम के उम्मीदवार घोषित किए गए और वहीं आधी रात के करीब भिलाई नगर निगम के सभी सत्तर वार्डों से उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी गई है और राज्य के पंद्रह शहरों में आम चुनाव हो रहे हैं और इसके लिए नामांकन की अंतिम तिथि तीन दिसंबर तय है और बीस दिसंबर को यहां मतदान भी होना है और तेईस दिसंबर को मतगणना के बाद विजेता की घोषणा हो जाएगी।
बारदाना संकट के बीच छत्तीसगढ़ सरकार ने किसानों को बड़ी राहत दी है, जिसके चलते अब किसान अपने बारदाने में धान को बेच सकेंगे और इसके लिए राज्य सरकार प्रति बारदाने के लिए पच्चीस रुपए का किसानों को भुगतान भी करेगी। दरअसल पिछले एक महीने से राज्य में बारदाने की कमी को लेकर केंद्र सरकार से पत्राचार किया जा रहा था, लेकिन केंद्र की ओर से राज्य सरकार की मांग पर कोई जवाब नहीं मिला और सीएम भूपेश बघेल के निर्देश पर किसानों को अब पुराने बारदाने के एवज में पच्चीस रुपए का भुगतान करने का फैसला लिया गया और इस संबंध में खाद्य विभाग की तरफ से आदेश जारी करते हुए कहा गया कि समर्थन मूल्य पर धान खरीदी के लिए किसानों को अपने बारदाने में धान लाने की छूट राज्य शासन से मिली है और खुद के बारदाने में लाए गए धान की खरीदी के साथ किसानों को पुराने बारदाने की एवज में पूर्व में अट्ठारह रुपए का भुगतान किया जाना था और वहीं सीएम भूपेश बघेल के निर्देश के बाद सात रुपए बढ़ा दिए गए हैं। और साथ ही आपको बता दें कि इस साल राज्य में बाईस लाख तिहत्तर हजार दो सौ चौंतीस किसानों ने धान बेचने के लिए पंजीयन भी कराया है। किसान प्रति एकड़ चौदह क्विंटल अस्सी किलो धान बेच सकते हैं और ऐसे में अनुमान है कि इस साल एक सौ पाँच लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी होगी। और वहीं ग्वालियर चंबल बुंदेलखंड में खाद का संकट कम नहीं हो रहा और पहले डीएपी के लिए लंबी लंबी लाइनें लगी और अब किसान यूरिया के लिए भटक रहा है और वो भी समय पर नहीं मिल पा रहा है और खाद वितरण केंद्रों पर किसानों की लाइन लगी रही है और खाद न मिलने से नाराज किसान नई दिनों से जगह-जगह प्रदर्शन भी कर रहे हैं। और भिंड, सागर, मुरैना, गुना, अशोकनगर में किसानों ने खाद के लिए चक्का जाम भी किया और वहीं सागर में किसानों ने पटरियों पर बैठकर रेल तक रोक दी। और हरिपुर गांव के किसान अतुल लुम्बा ने बताया कि अमूमन नवंबर महीने में डीएपी की जरूरत थी और अक्टूबर के अंतिम हफ्ते में खेतों में सिंचाई कर बोवनी के लिए तैयार की जाती थी। इसके बाद डीएपी की आवश्यकता होती थी, लेकिन इस साल अक्टूबर के मध्य में बारिश हो गई और इन इलाकों में एक ही दिन में कई इंच तक बारिश दर्ज की गई और बारिश होने से खेतों में नमी आने से खेत बोवनी के लिए तैयार हो गए और इसी वजह से किसानों को डीएपी की जरूरत अक्टूबर में ही पड़ गई और यही वजह रही कि खाद की उपलब्धता नहीं हो पाई और कृषि विभाग ने नवंबर में जरूरत के हिसाब से ऑर्डर लगाए हुए थे और वहीं उधर अक्टूबर के मध्य में ही जिन किसानों ने फसल की बोवनी खरीदी थी अब उन्हें यूरिया की जरूरत भी जल्द पड़ गई और उनकी फसलें चार से पाँच इंच तक बढ़ गई है और किसानों ने फसलों में पानी देना भी शुरू कर दिया है। और यही सबसे सही समय होता है यूरिया का छिड़काव करने का और पानी के साथ ही वो घुल जाता है और सही परिणाम देता है। सूखे खेतों में अगर यूरिया डाला जाए तो वो घुलता नहीं है और उसका कोई उपयोग नहीं रह जाता। यही वजह है कि किसान अब यूरिया के लिए भटक रहे हैं।
राज्य सरकार ने बुधवार को तेरह आईपीएस अफसरों के तबादले किए और इनमें भिंड जिले में ई कॉमर्स कंपनी अमेजॉन के खिलाफ गांजा सप्लाई मामले में कार्रवाई करने वाले मनोज कुमार सिंह का भी नाम है और उनकी जगह शैलेंद्र सिंह चौहान को भिंड की कमान सौंपी गई है। और वहीं बताया जा रहा है कि एसपी की मंत्री अरविंद भदौरिया से भी अनबन चल रही थी और हाल में मंत्री समर्थकों पर पुलिस ने खाद को लेकर हुए विवाद के बाद केस दर्ज किया था। और इसके अलावा आईपीएस कैलाश मकवाना को पुलिस हाउसिंग कॉरपोरेशन का अध्यक्ष बनाया गया और वहीं सागर एसपी अतुल सिंह को भी हटा दिया गया और उनकी जगह तरुण नायक को सागर की कमान दी गई है और एडीजी विजिलेंस जीपी सिंह को हटाकर सुषमा सिंह को कमान दी गई और गृह विभाग द्वारा बुधवार को देर शाम तबादला सूची जारी की गई और भिंड के नए एसपी शैलेंद्र सिंह चौहान साल 2012 बैच के आईपीएस हैं और शाजापुर, भोपाल नॉर्थ, खरगोन एसपी रह चुके हैं और उनकी खासियत स्मार्ट वर्किंग के साथ जनसंवाद करना है और निष्पक्षता से काम करते हैं। और सागर के नए एसपी तरुण नायक साल 2009 बैच के आईपीएस हैं और वर्तमान में सेनानी सातवीं वाहिनी विसब्बल में कमांडेंट रहे और फील्ड में अच्छी पकड़ रखते हैं और गुना एसपी रह चुके हैं। और वहीं मध्य प्रदेश के करीब चालीस हजार बैंककर्मी 16 और 17 दिसंबर को हड़ताल पर रहेंगे और इससे राज्य की 7000 ब्रांचों में दो दिन तक ताले लटके रहेंगे। और भोपाल में 300 ब्रांच है और 5000 बैंककर्मी इस हड़ताल में शामिल रहेंगे और वो बैंकों के निजीकरण को लेकर किए जा रहे प्रयासों का विरोध जताएँगे। United Forum of Bank Unions के आह्वान पर यह देशव्यापी हड़ताल रहेगी। और यूनियंस के कोऑर्डिनेटर वीके शर्मा और संयोजक संजीव सबलोक ने बताया कि देशव्यापी हड़ताल में मध्य प्रदेश के सभी बैंकों के अधिकारी कर्मचारी हिस्सा लेंगे। और यूनियंस के कोऑर्डिनेटर शर्मा ने बताया कि सरकार बैंकों के निजीकरण को लेकर लगातार प्रयास भी कर रही है और इसका देश भर में विरोध भी किया जा रहा है, इसलिए 16 और 17 दिसंबर को हड़ताल करके सरकार को चेताएँगे। अगर सरकार ऐसा प्रयास नहीं रोकती है तो आगे भी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जा सकते हैं। और बैंक हड़ताल के बाद 18 दिसंबर को शनिवार है और ऐसे में ज्यादा काम नहीं होगा और 19 दिसंबर को रविवार होने से बैंक की छुट्टी रहेगी और ऐसे में लोग हड़ताल से पहले अपने जरूरी काम निपटा लें।
छत्तीसगढ़ में कोरोना के मामले में उछाल देखने को मिल रहा है। कल यानी मंगलवार को कोरोना के मामले में बढ़ोतरी देखने को मिली है और राज्य में बीते 24 घंटे में कोरोना के 34 नए मामले सामने आए और हालाँकि एक दिन पहले यानी सोमवार को कोरोना संक्रमितों की संख्या 16 थी और वहीं राहत की बात रही कि कल 34 मरीज ठीक भी हुए और राज्य में पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव चौदह प्रतिशत हो गई है और मंगलवार को चौबीस हजार तीस सैंपल की जांच की गई थी। इसमें 34 लोग कोरोना संक्रमित मिले और हालाँकि इस दौरान किसी भी शख्स की कोरोना से जान नहीं गई और राज्य के 17 जिलों में कोरोना का कोई मामला सामने नहीं आया और ये जिले हैं राजनांदगांव, बालोद, बेमेतरा, कबीरधाम, बलौदा बाजार, गरियाबंद, जांजगीर चांपा, मुंगेली, गौरेला, पेंड्रा मरवाही, सरगुजा, कुरेरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, कोंडागांव, सुकमा, नारायणपुर और बीजापुर में कोरोना का मामला सामने नहीं आया। और महासमुंद, कोरबा, जशपुर, बस्तर, दंतेवाड़ा और कांकेर में कोरोना का एक एक संक्रमित मिला है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे रायपुर रेल मंडल ने चक्रवाती तूफान जवाद के अलर्ट के बीच यात्रियों की सुरक्षा के मद्देनजर कई ट्रेनें प्रभावित होंगी और रेलवे ने सात ट्रेनों को रद्द भी कर दिया। और इसके अलावा किसानों को भी फिर आसमानी आफत का सामना करना पड़ सकता है। और मौसम विभाग ने के मुताबिक शनिवार सुबह तक आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटवर्ती इलाके से जवाद तूफान टकरा सकता है और तूफान की वजह से भारी बारिश का अलर्ट भी जारी कर दिया गया। और वहीं आपको बता दें कि जवाद तूफान की वजह से बस्तर संभाग, मध्य छत्तीसगढ़ और उड़ीसा से लगे जिलों में बारिश के साथ तूफान कहर दिखा सकता है और तूफान के कारण कई जिलों में तेज हवा और भारी से अति भारी बारिश भी हो सकती है। और वहीं मौसम विभाग की माने तो तूफान जवाद का असर छत्तीसगढ़ पर भी दिख सकता है और बस्तर संभाग के जगदलपुर, कोंडागांव, कांकेर सहित अन्य जिलों में बारिश हो सकती है और इससे सबसे अधिक प्रभाव बस्तर संभाग के जिलों में रहेगा और यहाँ तेज आंधी के साथ भारी बारिश हो सकती है। और वहीं बस्तर में स्वास्थ्य कर्मियों को दुर्गम रास्ते पार कर घोर नक्सल प्रभावित और अबूझमाड़ के गांव तक पहुंचाना पड़ रहा है। और स्वास्थ्य विभाग की टीम इन गांवों में मलेरिया जांच के लिए ढोल बजाकर ग्रामीणों को इकट्ठा कर रही है और गांव में स्वास्थ्य सुविधा भी पूरी तरह से चरमराई हुई है। और आलम यह है कि गांव के बीमार मरीज को खाट के जरिए अस्पताल तक पहुंचाया जा रहा है। और वहीं नारायणपुर में भी मलेरिया मुक्त अभियान का 22 नवंबर से शुरू हुआ तीसरा चरण 21 दिसंबर तक चलेगा। और इस अभियान के तहत नारायणपुर से करीब 60 किलोमीटर की दूरी पर ओरछा ब्लॉक के धुर नक्सल प्रभावित इलाके कोकामेटा में कई नदी नाले पार कर स्वास्थ्यकर्मी पहुंचे हुए थे और टीम ने पहुंचने के बाद सबसे पहले ढोल बजाया और ढोल की आवाज सुनकर इलाके के दर्जनों ग्रामीण इकट्ठा हो गए और सभी की मलेरिया जांच भी की गई। और मलेरिया की जांच में लगभग आठ ग्रामीणों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। और जानकारी के मुताबिक नारायणपुर में कुल एक लाख अट्ठाईस हजार चौबीस जनसंख्या का मलेरिया जांच होना है और नारायणपुर ब्लॉक में 217 गांव और ओरछा ब्लॉक में 150 गांव का लक्ष्य रखा गया है। नारायणपुर में मलेरिया जांच के लिए कुल 80 टीम और ओरछा में बहत्तर टीमों का गठन किया गया है और पुलिस टीम कैंपों में मलेरिया की जांच भी करेगी। और वहीं ग्वालियर में एक युवक को कुछ लोगों ने जमकर पीटा है और पीटने वालों में कुछ महिलाएं और पुरुष भी थे और इन्होंने युवक को आधा नंगा कर सड़क पर दौड़ाया और उसका जुलूस भी निकाला गया और इतना ही नहीं, उसे सरियों और लोहे के पाइप से पीटा गया। हमलावरों ने युवक के वीडियो भी बनाए और कहते गए कि इन्हें सोशल मीडिया पर वायरल करेंगे और पीटते हुए हमलावर बार-बार कह रहे थे कि और खबर छपेगा और इस समय पुलिस की गाड़ी भी वहां से निकली, लेकिन पुलिस वालों ने थोड़ी देर वहीं खड़े होकर तमाशा देखा और आगे निकल गए। घटना बुधवार शाम पाटनकर का बाड़ा जंगगंज का है और कुछ ही देर बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर भी सामने आ गया और युवक को पिटने वालों में कुछ क्षेत्र के सटोरिये और बदमाश भी दिख रहे हैं और घायल युवक को अस्पताल में भर्ती कराया गया और उसके हाथ और पैर भी टूट गए। और घायल ने एक दिन पहले उसी क्षेत्र के पुलिस अफसर के खिलाफ एक आर्टिकल लिखा था। हालांकि पुलिस अफसरों का कहना है कि घायल की शिकायत पर पांच लोगों के खिलाफ मारपीट का मामला दर्ज कर लिया गया, पर इससे पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवाल जरूर खड़े होते हैं। और इस मामले में जनकगंज थाना प्रभारी संतोष यादव का कहना है कि घायल युवक के खिलाफ पहले से छेड़छाड़ का मामला दर्ज है और वो जेल होकर भी आया हुआ है। और बुधवार को फिर उसी महिला के पास वो पहुंचा और महिला ने उसे फिर छेड़छाड़ करने के आरोप लगाते हुए मारपीट की और इससे लोग आक्रोशित हो गए और उसे पीटने लगे और पुलिस ने हमलावरों के खिलाफ मारपीट का मामला दर्ज किया है।